नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब के चैनल GK with RJ में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं important wetland sites of India. इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम जानेंगे, साथ ही साथ 42 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ भी डिस्कस करेंगे जो कि वेरियस गवर्नमेंट एग्जामिनेशंस में पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर के साथ। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि रामसर साइट किसे बोला जाता है। तो any wetland site which has been listed under the Ramsar Convention that aims to conserve it and promote the sustainable use of its natural resources is called Ramsar site. दोस्तों रामसर साइट को कन्वेंशन ऑफ वेटलैंड के नाम से भी जाना जाता है। इसकी स्थापना वर्ष 1971 में यूनेस्को के द्वारा की गई थी और इसको लागू किया गया था वर्ष 1975 में। बात करें दोस्तों इंडिया की, तो इंडिया ने रामसर कन्वेंशन में साइन किया था फर्स्ट फरवरी 1982 में। एट प्रेजेंट इंडिया में 42 रामसर साइट्स है, जिसमें चिलिका लेक जो है इंडिया की सबसे लार्जेस्ट रामसर साइट है। चिलिका लेक और केवलादेव नेशनल पार्क जो है वो इंडिया की फर्स्ट रामसर साइट्स में से एक है। तो दोस्तों यहाँ से भी आपसे सवाल बन सकते हैं, तो आप लोग इस स्टेटमेंट को याद रखिएगा कि चिलिका लेक और केवलादेव नेशनल पार्क जो है वो रिकॉग्नाइज़ करी गई थी फर्स्ट रामसर साइट्स के रूप में। बात करें दोस्तों इंडिया की, तो इंडिया में उत्तर प्रदेश जो है उसके पास सबसे ज़्यादा wetland sites है, लगभग आठ है। और रेणुका वेटलैंड जो कि हिमाचल प्रदेश में स्थित है वो इंडिया की सबसे स्मॉलेस्ट वेटलैंड साइट है। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के एमसीक्यूज़। आज के पहले क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि Ashtamudi wetland located in which state of India. तो दोस्तों अष्टमुडी वेटलैंड जो है वो इंडिया के केरला स्टेट में लोकेटेड है। और केरला की अगर हम बात करें तो ये केरला के को-, कोल्लम डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। बढ़ते दोस्तों अगले सवाल की ओर। इसमें बोला है कि Beas conservation wetland is located in which state of India. तो दोस्तों ब्यास कंजर्वेशन वेटलैंड जो है वो पंजाब में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, पंजाब। इस सवाल में पूछा है दोस्तों कि Bhitarkanika wetland located in which state of India. तो दोस्तों भीतरकनिका वेटलैंड लोकेटेड है उड़ीसा में, इसका आंसर हो जाएगा डी, उड़ीसा। इस क्वेश्चन में पूछा है कि Bhoj wetland located in which state of India. तो दोस्तों भोज वेटलैंड जो है वो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है। इसे भोजताल के नाम से भी जाना जाता है।
Chandratal wetland is situated. तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव में पूछा है कि चंद्रताल वेटलैंड कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है हिमाचल प्रदेश में। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, हिमाचल प्रदेश। इस सवाल में पूछा है दोस्तों कि Chilika lake wetland is situated in which state of India? तो चिलिका लेक स्थित है दोस्तों उड़ीसा में। ये इंडिया की लार्जेस्ट वेटलैंड है, साथ ही साथ ये इंडिया की फर्स्ट रामसर साइट भी है। बढ़ते अगले सवाल की ओर। इसमें पूछा है कि Deepor Beel wetland located in which state of India? तो दोस्तों दीपोर बील वेटलैंड जो है वो असम में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, असम। इस सवाल में पूछा है कि East Kolkata wetland located in which state of India? तो दोस्तों जैसा कि इसके नाम में ही लिखा गया है कोलकाता, जो कि वेस्ट बंगाल की राजधानी है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, वेस्ट बंगाल। इसमें पूछा है कि Harike wetland is situated in which state? तो दोस्तों हरिके वेटलैंड जो है वो स्थित है पंजाब में, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, पंजाब। इस सवाल में पूछा है कि Hokera wetland is situated in which state of India? तो दोस्तों होकेरा वेटलैंड जो है वो जम्मू कश्मीर में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, जम्मू कश्मीर। इसमें बोला है दोस्तों कि Kanjli wetland situated in which state? तो कांजली वेटलैंड हो जाएगा दोस्तों पंजाब में, इसका आंसर हो जाएगा डी, पंजाब। अगले सवाल में पूछा है हमसे कि Keoladeo national park wetland is situated. तो दोस्तों केवलादेव नेशनल पार्क जो है वो राजस्थान में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, राजस्थान। इस सवाल में पूछा है कि Keshopur Miani community reserve located. तो दोस्तों केशोपुर मियानी कम्युनिटी एक वेटलैंड है जो कि लोकेटेड है पंजाब में, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, पंजाब। बढ़ते दोस्तों अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि Kolleru lake is located in which state of India? तो दोस्तों कोलेरू लेक जो है वो आंध्र प्रदेश में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, आंध्र प्रदेश। इस क्वेश्चन में पूछा है कि Loktak lake is situated in which state of India? तो दोस्तों लोकटक लेक जो है वो स्थित है मणिपुर में, इसका आंसर हो जाएगा डी, मणिपुर। दोस्तों इंडिया का ओनली फ्लोटिंग नेशनल पार्क भी इसी लोकटक लेक पर स्थित है। तो आप लोग याद रखिएगा कि फ्लोटिंग नेशनल पार्क कहाँ है, तो लोकटक लेक में है, और लोकटक लेक कहाँ है, मणिपुर में। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, मणिपुर। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। दोस्तों इसमें हमसे बोला है कि नाल सरोवर, सॉरी दोस्तों, Nal Sarovar bird sanctuary is located in the state of. तो दोस्तों नाल सरोवर बर्ड सेंचुरी जो है वो गुजरात में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, गुजरात। इस सवाल में हमसे बोला है कि Nandur Madhmeshwar wetland located in the state of. तो दोस्तों नंदुर मधमेश्वर जो है वो महाराष्ट्र में स्थित है, जो कि ओनली वेटलैंड साइट है। इस सवाल में हमसे पूछा है कि Nangal wildlife sanctuary is located in which state of India. तो दोस्तों नांगल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो स्थित है पंजाब में, इसका आंसर हो जाएगा डी, पंजाब। इसमें पूछा है कि Nawabganj bird sanctuary is located in the state of India. तो दोस्तों नवाबगंज बर्ड सेंचुरी जो है वो उत्तर प्रदेश में है, और जैसा कि मैंने प्रीवियस स्लाइड्स में बताया था कि यूपी में टोटल आठ वेटलैंड है, तो दोस्तों इससे रिलेटेड एमसीक्यूज़ जो है हम नेक्स्ट स्लाइड में और डिस्कस करते जाएंगे। इस सवाल में बोला है कि Parvati Agra bird sanctuary is located in the state of. तो दोस्तों ये भी उत्तर प्रदेश में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, यूपी। अगले सवाल में हमसे बोला है दोस्तों कि Point Calimere wildlife sanctuary और bird sanctuary is located in which state. तो दोस्तों Point Calimere wildlife and bird sanctuary जो है वो तमिलनाडु में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, तमिलनाडु। इस सवाल में बोला है कि Pong Dam lake is located in which state of India. तो दोस्तों ये स्थित है हिमाचल प्रदेश में, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, हिमाचल प्रदेश। इस सवाल में हमसे बोला है कि Renuka lake is located in which state of India. तो दोस्तों रेणुका लेक भी हिमाचल प्रदेश में ही है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, हिमाचल प्रदेश। इसमें बोला है दोस्तों Ropar wetland is located in which state. तो दोस्तों रोपड़ वेटलैंड जो है ये पंजाब में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, पंजाब। बढ़ते हैं दोस्तों अगले सवाल की ओर। इसमें हमसे बोला है कि Rudra Sagar lake is situated in which state. तो दोस्तों रुद्र सागर लेक जो है वो हमें मिल जाएगा त्रिपुरा में, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, त्रिपुरा। इस सवाल में हमसे बोला है कि Saman bird sanctuary is located in which state of India. तो दोस्तों समन बर्ड सेंचुरी जो है वो उत्तर प्रदेश में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, यूपी।
इसमें बोला है दोस्तों Samaspur bird sanctuary is located. तो दोस्तों समसपुर बर्ड सेंचुरी जो है ये स्थित है उत्तर प्रदेश में। तो अगेन इसका आंसर हो जाएगा डी उत्तर प्रदेश। इसमें बोला है कि Sambhar lake is located in which state of India. तो दोस्तों सांभर लेक जो है वो राजस्थान में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी राजस्थान। इस सवाल में बोला है कि Sandi bird sanctuary is located in which state of India. तो दोस्तों Sandi bird sanctuary again Uttar Pradesh इसका आंसर हो जाएगा। तो संदी बर्ड सेंचुरी उत्तर प्रदेश में स्थित है। इसमें बोला है दोस्तों सरसाई नारवर झील is situated in which state of India. तो ये स्थित है उत्तर प्रदेश में, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यूपी। इस सवाल में बोला है कि Sasthamkotta lake is situated in which state of India. तो दोस्तों सस्तमकोटा लेक जो है वो हमें मिल जाएगा केरला में, तो इसका आंसर हो जाएगा सी केरला। इस सवाल में बोला है दोस्तों Surinsar Mansar lake is situated in which state of India. तो दोस्तों ये जम्मू कश्मीर में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा D Jammu and Kashmir. Tsomoriri lake is situated in which state of India. तो दोस्तों ये स्थित है लद्दाख में, तो इसका आंसर हो जाएगा D Ladakh. Upper Ganga river wetland is located in which state of India. तो दोस्तों अपर गंगा रिवर वेटलैंड जो है ये हमें फिर से मिल जाएगा उत्तर प्रदेश में, तो इसका आंसर हो जाएगा C UP. Vembanad Kole wetland is located in which state of India. तो दोस्तों वेम्बनाड लेक जो है वो स्थित है केरला में, तो इसका आंसर हो जाएगा Kerala C. Wular lake is situated in which state. तो दोस्तों वुलर लेक जो है वो जम्मू कश्मीर में है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी जम्मू कश्मीर। दोस्तों वुलर लेक जो है वो मीठे पानी की झील के नाम से भी प्रसिद्ध है, तो याद रखिएगा इस स्टेटमेंट को। इस सवाल में बोला है कि Sundarban wetland is located in which state of India. तो दोस्तों सुंदरबन नेशनल पार्क जो है वो वेस्ट बंगाल में है और वेटलैंड भी यहीं पर ही है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी वेस्ट बंगाल। इसमें बोला है दोस्तों Asan barrage is located in which state of India. तो दोस्तों ये उत्तराखंड में है, इसका आंसर हो जाएगा बी उत्तराखंड। कंवार लेक या Kabar Tal is located in which state. तो दोस्तों only wetland of Bihar is Kanwar Tal और कबर ताल। इसमें बोला है दोस्तों कि Lonar lake is situated in India. तो लोनार लेक कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों लोनार लेक जो है वो महाराष्ट्र में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी महाराष्ट्र।
Sur Sarovar wetland is located in which state of India? तो दोस्तों जो सूर सरोवर वेटलैंड है ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो ये टोटल आठ वेटलैंड हो गई दोस्तों उत्तर प्रदेश में। इस सवाल में बोला है कि Sokar wetlands is located in which state of India? तो दोस्तों सोकर वेटलैंड जो है अभी रिसेंटली 2021 में इसे वेटलैंड की लिस्ट में शामिल किया गया है। तो ये करंट अफेयर से रिलेटेड सवाल है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल हो जाएगा, ये एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा लद्दाख। तो ये आप लोग याद रखिएगा कि सोकर वेटलैंड जो है लद्दाख में स्थित है। इसी के साथ दोस्तों हमारे इस वीडियो लेक्चर का अंत होता है। अगर आप लोगों को हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो हमारे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।